Hi friends, welcome to Epicure Tales. आप सबका फिर से एक बार स्वागत है Epicure tales में methi ki sabji के साथ। तो methi एक ऐसी चीज़ है जो सबको पसंद नहीं होती, लेकिन अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो I am sure कि आपके घर में सबको पसंद आएगी। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना, सिर्फ तीन सामान में बन जाएगी। तो सबसे पहले methi ki sabji बनाने के लिए जाहिर सी बात है हमने methi के पत्ते ले लिए हैं। तो ये एक बंच methi का पत्ता लिया है, दो लहसुन ले लिया है और चार से पाँच हरी मिर्च ले ली है। और आप देख सकते हैं जैसे कि एक कप हमने मूंगफली ले ली है, कच्ची मूंगफली। अब इन सारी चीज़ों को हमें चॉप्ड कर लेना है और मूंगफली को पीस लेना है। तो सबसे पहले हमने methi को काट लिया है और फिर हमने लहसुन को बारीक बारीक काट लिया है और हरी मिर्च को भी हमने अच्छे से काट लिया है। उसके बाद हमने क्या किया है कि जो मूंगफली थी उसे हमने पीस लिया है पाउडर जैसा। और फिर उसके बाद हमने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा तेल और तेल में अब सबसे पहले जाएगा कटे हुए लहसुन। तो कटे हुए लहसुन को डालना है और हल्का सा आपको थोड़ी देर चलाना है। एक दो बार इसे अच्छे से चलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च जो हमने ली थी। तो ये कटी हुई हरी मिर्च भी हमने इसमें डाल दी है। और फिर अब इसे हल्की आंच पे धीरे से चलाना है जब तक लहसुन का कलर जो है वो चेंज होके गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो इस तरीके से लहसुन का कलर आप देख रहे हैं कि थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने लगा है। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे और फिर इसे एक बार अच्छे से चला देंगे। अब लहसुन का कलर जो है पूरी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इस वक्त क्या करेंगे, जो methi हमने काट रखी थी उसे इस वक्त धोना है, पहले से ही नहीं धोना है, इस वक्त धोना है ताकि वो बहुत ज़्यादा पानी ना छोड़े और बहुत ज़्यादा एकदम पिचपिची सी भी ना हो जाए। इसीलिए हमने इसे ऑन द स्पॉट धो के और फौरन ही इसके अंदर डाल दिया है, पानी को बहुत अच्छे से ड्रेन करके। और फिर इसे अच्छे से एक बार चला देना है जिस तरीके से आप वीडियो में देख रहे हैं। आपको इसे जो है वो मीडियम फ्लेम पे ही बनाना है जब तक इसका पानी पूरी तरीके से सूख नहीं जाता। तो आप देख रहे हैं इसमें अभी भी काफ़ी पानी है और इसे आपको मीडियम फ्लेम पे पकाना है और चलाते रहना है इस तरीके से। एक दो बार अच्छे से आपको चलाना है। जब आपको ये लगे कि पानी जो है वो अब पूरी तरीके से सूख रहा है तब आपको इसका फ्लेम जो है वो लो कर देना है, वरना आपको तब तक मीडियम फ्लेम पे रखना है। देखिए इसका पानी जो है वो अब पूरी तरीके से सूख चुका है। अब इसका जो फ्लेम है वो आपको लो कर देना है और एक दो बार इसे अच्छे से चलाकर अब इसमें आप डालेंगे जो आपने मूंगफली पीसी थी, कच्ची मूंगफली, वो इसमें डालेंगे। वो इसका टेस्ट जो है वो बहुत अमेजिंग कर देती है। एक तो लहसुन का फ्लेवर, ऊपर से मूंगफली का फ्लेवर, इस सब्जी को जो है वो बहुत ही स्वादिष्ट बना देती है। तो अब हम इसमें मूंगफली डालेंगे और मूंगफली डालने के बाद आपको ज़्यादा नहीं चलाना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक दो मिनट तक लो फ्लेम पे चलाना है अच्छे से और आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है। तो इस तरीके से इतना आसान था। देखिए ये मेथी की जो सब्ज़ी है वो तैयार हो चुकी है। अब देखिए इसको गैस को भी हमने ऑफ कर दिया है, फ्लेम को ऑफ कर दिया है और अब ये सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। आप इसे चाहें तो आप पराठे के साथ खाइए, roti के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए। सिंपल है, बनाना भी बहुत सिंपल है और टेस्ट बहुत अच्छा है। तो ये अब एकदम अच्छी तरीके से तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ Epicure tales को SUBSCRIBE करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और इसी तरीके से बने रहिए Epicure tales के साथ। Bye bye, take care.